एक टाइम था जब साउथ मूवीज हमारे लिए कॉमेडी टाइम पास हुआ करती थी। ऐसी वाहियात डबिंग के साथ इनको प्रेजेंट करना जैसे मानो वहां सिर्फ कूड़ा बनता है। थिएटर में साउथ के साथ नॉर्थ में सेम डेट पे अपनी फिल्म रिलीज करना बहुत दूर का सपना था। स्क्रीन ही नहीं दी जाती थी, कौन देखने आएगा। लेकिन फिर सब कुछ बदल गया और घर में घुसकर साउथ मूवीज ने नॉर्थ बेल्ट का मार्केट पूरी तरह फोड़ डाला। कोई ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ नहीं, डायरेक्ट पैन इंडिया। और इस पूरे रेवोल्यूशन का क्रेडिट सिर्फ एक इंसान को जाता है जिनसे हमारी पहचान हुई थी एज बाहुबली, लेकिन अपने खुद के दम पर ये डार्लिंग prabhas बन गए। आज सुबह जब मैं सोकर उठी तो घर में थोड़ा सा भूकंप के झटके महसूस हुए। अर्थक्वेक न्यूज देखी तो कुछ नहीं था, लेकिन जैसे ही फोन उठाया वहां से एक डायनासोर की आवाज सुनाई दे गई। Boom, Salaar is back sir ji, वो भी ऐसे स्टाइल में जो पूरे इंडियन सिनेमा को अर्थक्वेक कर देगा। जी हाँ, इट्स ऑफिशियल, salaar की New Release Date पे सस्पेंस ओवर एंड आउट खत्म। अब फिल्म तीन महीने से भी कम में बाईस दिसंबर को आपके सामने खड़ी होगी। और जो पोस्टर आया है इस डेट अनाउंसमेंट के साथ वो काफी फिट बैठता है इस करंट सिचुएशन पे। खून खराबा होगा अब बहुत ज्यादा सॉलिड वाला। बॉलीवुड में घुसकर उसके बादशाह की सबसे बड़ी फिल्म के साथ अपनी साउथ ओरिएंटेड फिल्म को क्लैश कर देना ये खुद में किसी अचीवमेंट से कम नहीं है बॉस। एक्चुअली salaar की जो लास्ट रिलीज डेट थी ना अट्ठाईस सितंबर, जब वो अचानक से पोस्टपोन हो गई तो लोगों के दिमाग में सिर्फ एक नाम आया, जवान। शाहरुख खान 2.0 का सेकंड कमबैक जो हर दिन एक नया रिकॉर्ड खत्म कर रहा था, उसको रोकना इम्पॉसिबल था। सबको लगा एस आर के की सक्सेस देखकर prabhas अपनी फिल्म लेकर सितंबर से भाग गए। फैंस भी काफी परेशान थे, थोड़ी बेइज्जती सी फील हो रही थी उनको। ऐसे में अगर prabhas को वाकई इज्जत के साथ कमबैक करना था तो गुरु सिर्फ एक रास्ता था जहां पे डायनासोर का सामना जंगल के शेर से होता फेस टू फेस। और जैसा प्रशांत नील का दिमाग चलता है, मुझे पता था ना तो ये सिनेमा में और ना ही रियल लाइफ में अपने हीरो को कभी हारने देंगे। एंड नाउ इट्स ऑफिशियल, बाईस दिसंबर को Salaar versus Dunki is hundred percent on. North versus south की लड़ाई अब सिर्फ बातों में नहीं रियलिटी में होने वाली है। ब्लड बाथ इनकमिंग। इस बात को हल्के में लेने की गलती मत करना बॉस। चेस के गेम में अगर आप सामने वाले का घोड़ा, सिपाही, ऊंट वगैरह मार दो तो कोई बात नहीं, लेकिन डायरेक्ट जब बादशाह पे अटैक किया जाता है तो सीधा सीधा मैसेज है उसकी कुर्सी इज नॉट सेफ। और जब राजा ही गिर जाएगा तो बाकी सेना खुद हार जाएगी। salaar की रिलीज डेट बाईस दिसंबर खतरे की लाल घंटी है पूरे बॉलीवुड के लिए। अगर शाहरुख खान की फिल्म के साथ आप क्लैश कर सकते हो, वो भी दो हज़ार तेईस में जब वो बैक टू बैक दो हज़ार करोड़ से ज्यादा का भी कलेक्शन लेकर आए हैं, ये साफ दिखाता है salaar के मेकर्स को अपनी फिल्म पर कितना ज्यादा कॉन्फिडेंस है। लीड एक्टर prabhas के स्टारडम पे लोग थिएटर भाग के आएंगे, इस बात पे कितना भरोसा है। पहली लड़ाई तो ये ऐसे ही जीत गए। एक कमाल की बात बताऊं, यही सेम डेट पांच साल पीछे इक्कीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को एस आर के वर्सेस प्रशांत नील की जंग पहले भी हो चुकी है। तब उस क्लैश से मॉन्स्टर के जी एफ ने इज्जत कमाई थी, जिसके बाद पूरा इंडिया रॉकी भाई के सामने सर झुका के खड़ा हो गया था। तो दूसरी तरफ शाहरुख खान ने चार साल का ब्रेक लेने का फैसला किया, खुद पर रिसर्च किया, और सब्र का फल मीठा होता है, वो सिर्फ कहावत में नहीं रियल लाइफ में भी पता करना है तो पठान, जवान किसी से भी पूछ लेना, जवाब मिल जाएगा। लेकिन अब मुद्दे की बात यह है कि salaar के मेकर्स को इतना ज्यादा डेयरिंग कैसे मिल गया, क्योंकि फिल्म तो जनवरी दो हज़ार चौबीस में भी आ सकती थी, तो फिर एस आर के से पंगा क्यों लेना है। मानो या ना मानो, ये लड़ाई पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों है। बड़े ध्यान से सुनना, शायद आपका फैसला आज ही बन जाए बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को लेकर। पर्सनल तो मैंने बता दिया, prabhas को जरूरत है एक सॉलिड कमबैक की आफ्टर आदि पुरुष का फेलियर। और ये सिर्फ तभी हो सकता है जब आप किसी बड़ी फिल्म के सामने खड़े हो जाओ और अपने स्टारडम को पब्लिक के सामने प्रूव कर दो, सिंपल। लेकिन प्रोफेशनल में चल रहा है प्रशांत नील का लोमड़ी जैसा तेज दिमाग। 22 दिसंबर वाला वीकेंड गुरु बहुत लंबा है, काफी बड़ा मार्केट है। prabhas और एस आर के सिर्फ इंडिया नहीं पूरी दुनिया की पॉकेट से पैसा निकालना जानते हैं और क्रिसमस पे खर्चा दिल खोल के किया जाता है, पैसा ही पैसा होगा। पर्सनली एक कमाल की बात बताऊं, आपको क्या लगता है salaar के मेकर्स ने 22 दिसंबर वाली डेट अनाउंस करने से पहले शाहरुख खान से नहीं पूछा होगा? गुरु ये डंकी वर्सेस salaar सिर्फ पब्लिक के लिए है, जबकि अंदर ही अंदर इस क्लैश से डंकी और salaar दोनों का कलेक्शन चमकने वाला है। जीनियस मार्केटिंग। तो बताओ फिर क्या फैसला है आपका, 22 दिसंबर को डंकी वर्सेस salaar या फिर डंकी एंड salaar, किस तरफ खड़े हो तुम, शेर या फिर डायनासोर? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.